Hello everyone guys, my name is Prashant and you are watching New Indian Era. So finally welcome back again. बहुत दिनों बाद आज हम फिर से मिल रहे हैं और बहुत सारे बच्चों ने कहा भैया अब सिर्फ 30 से 40 दिन बचा है हमारे पास, अब क्या किया जाए, अब इस इन दिनों में क्या करें, पूरे साल भर तो हमने पढ़ा अच्छे से, बहुत मेहनत की हमने, और अब हम इस लास्ट मोमेंट में हम क्या करें, और कुछ बताइए इंपॉर्टेंट। मतलब कि <coughs> सबसे पहले चैप्टर तो देखो सारे करने, सोलह सोलह चैप्टर, चौदह चौदह चैप्टर मैथ्स में, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो में तो सोलह सोलह चैप्टर, पंद्रह पंद्रह चैप्टर हैं, करने तो सब हैं, लेकिन सबसे पहले किसकी गला पकड़े, कौन से चैप्टर को पहले दबोच लें हम, ठीक है, ये चीज हमें देखनी है, किसको पहले कोपचे में लिया जाए, तो ये सबसे ज्यादा बहुत ज्यादा जरूरी है। तो चलो फिर यार इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि सबसे पहले हमें किन चैप्टर को पढ़ना है, कौन सबसे अधिक इंपॉर्टेंट चैप्टर है जिनको करने से हर बच्चा एटलीस्ट पास तो सेफ मोड में आ जाएगा, फेल नहीं होगा। समझ में आ रहा है? चलो देखते हैं आज कितने चैप्टर हमारे इंपॉर्टेंट है। अगर आपको वीडियो देखने के बाद अच्छी लगेगी तो लाइक जरूर करना और अपने सभी दोस्तों में शेयर करना इस वीडियो को, ठीक है। सो मेरा नाम है प्रशांत एंड चलिए शुरू करते हैं, ठीक है। ध्यान देना अच्छे से। तो most important chapters of PCMB for class twelfth science stand science के लिए है। तो ध्यान देना, सबसे पहले हम लोग यहां पर देखेंगे फिजिक्स के सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर्स। हम ये नहीं देखेंगे कि टॉपर के लिए इंपॉर्टेंट है, हम ये देखेंगे भाई कौन आसान चैप्टर है, किस चैप्टर को तो हमें मस्ट है भाई करना ही चाहिए, चाहे वो टॉपर हो, चाहे वो बैक बेंचर, चाहे जिसको पास होना हो, करना ही चाहिए। तो सबसे पहला चैप्टर हमारा आता है लिस्ट में, सबसे फर्स्ट चैप्टर जिसका नाम है रोटेशनल डायनेमिक्स। ये सबसे आसान चैप्टर तो नहीं है, लेकिन सबसे पहला चैप्टर है, मोस्टली सभी बच्चों को फर्स्ट चैप्टर तो एटलीस्ट आता ही होगा, ठीक है। इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर की लिस्ट में हमारा चैप्टर नंबर नाइन आता है जिसका नाम है करंट इलेक्ट्रिसिटी, और हर बच्चे को यह चैप्टर तो जरूर करना ही चाहिए। समझ में आया? इसके बाद हमारा आता है chapter number I think something eleven है, है ना, मैग्नेटिक मटेरियल। तो ये चैप्टर तो हमारा अच्छे से आना ही चाहिए। इसके बाद हमारा आता है चैप्टर नंबर फोर्टीन जो है हमारा डुअल नेचर, है ना, और ये चैप्टर हर बच्चे को तो आना ही चाहिए। समझ में आया कि नहीं समझ में आया? इसके बाद हम लोग यहां पर देखेंगे चैप्टर नंबर फाइव, और ये चैप्टर हमारे सभी बच्चों को आना ही चाहिए। थोड़ा सा आसान भी है और कुछ हार्ड भी है, ऐसा बात नहीं है। Then उसके बाद हमारी चैप्टर नंबर फोर आती है जिसका नाम है थर्मोडायनेमिक्स, और ये चैप्टर करने से हमारी केमिस्ट्री का भी 50% हो जाता है, जैसे कि adiabatic process, isobaric process, isochoric process है ना, ये सारे प्रोसेसेस सेम केमिस्ट्री में भी है, यहाँ पर भी है। थोड़ा सा डिफरेंट है क्योंकि केमिस्ट्री में गिब्स एनर्जी वगैरह दिया हुआ है, बट यहाँ पर फिजिक्स में हमारी वो सारी चीजें नहीं है। यहाँ पे कैरनॉट साइकिल वगैरह कुछ एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन, हीट इंजन है, ये सब चीजों के बारे में दिया है। बाकी इंटरनल एनर्जी यहाँ भी है, सिस्टम सराउंडिंग यहाँ भी है, वहां भी है, सब स्टार्टिंग के दस दस पेजेस दोनों में सेम है, ठीक है, ध्यान देना। तो थर्मोडायनेमिक्स करने से एक तीर पे दो निशाना हो जाता है कहीं ना कहीं फिफ्टी परसेंट। समझ में आ गया? तो ये चैप्टर सबसे पहले आपको डन कर लेने हैं। हाँ, एक सबसे लास्ट चैप्टर को हम क्यों भूल रहे हैं, जो हमारा सिक्सटींथ चैप्टर है जिसका नाम है सेमीकंडक्टर। तो इस चैप्टर को बिल्कुल भी हमें नहीं भूलना चाहिए। तो ये चैप्टर आप जरूर कर लो। इतने चैप्टर आपके हो जाते हैं, कुछ किसी के अंदर इतनी शक्ति नहीं कि आपको फेल कर सके। आप सब बच्चे पक्का पास हो जाओगे अगर आप ये सारे के सारे कुछ चैप्टर्स अच्छे से कर लेते हो तो। क्लियर है? हाँ, अब बाकी जैसे कि मान लो किसी बच्चे का चैप्टर नंबर टू अच्छे से हो गया है करके, लेकिन मैंने लिस्ट में नहीं दिया है, ऐसे चैप्टर नंबर और सिक्स हो गया हो नहीं दिया हो, इलेक्ट्रोस्टैटिक हो गया हो मैंने नहीं दिया, ऐसे सर्किट हो गया होगा मैंने नहीं दिया, तो अगर आपका हो गया है तो वो सोने में सुहागा है, उसको रिवीजन करो अच्छे से और इन चैप्टर को जरूर निपटा लो। इन सभी चैप्टर की सबसे पहले तो एक्सरसाइज कर लो, फिर उसके बाद इनसे related previous year question paper solve कर लो, ये सारी चीजें कर लो, बेस्ट वे में आप आगे जाओगे। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी यहाँ पे जरा ध्यान देना सब लोग, ये हो गई फिजिक्स की। अब बात करते हैं केमिस्ट्री के लिए। केमिस्ट्री के लिए अब हम बात करेंगे। केमिस्ट्री बहुत ही प्यारा सब्जेक्ट है और मेरा सबसे फेवरेट सब्जेक्ट है, ध्यान देना अच्छे से। तो केमिस्ट्री की बात करते हैं। सबसे पहले केमिस्ट्री में हम फिजिकल केमिस्ट्री की बात करेंगे और फिजिकल के बाद हम बात करेंगे ऑर्गेनिक में, क्योंकि इनऑर्गेनिक से तो हमें कोई उम्मीद होती नहीं है, ठीक है, ध्यान देना अच्छे से। इनऑर्गेनिक में तो कोई अगर पढ़ ले और उसके सारे क्वेश्चन जो भी एग्जाम में आते हैं अटेम्प्ट कर ले तो वो तो भगवान है, उसके चार बार परिक्रमा करो, ठीक है। फिजिकल केमिस्ट्री की बात करते हैं। देखो सब लोग पहला चैप्टर तो हर बच्चा पढ़ता है, सॉलिड स्टेट तो ये आता ही होगा हर एक बच्चे को। इसके बाद चैप्टर नंबर हमारा सिक्स जिसका नाम है केमिकल काइनेटिक्स, बहुत ही प्यारा और आसान और छोटा चैप्टर है। इसके बाद हमारा अगर किसी को चैप्टर टू आता है तो ठीक है, वरना थ्री हमारा जो चैप्टर है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, आयोनिक इक्विलिब्रिया, ये चैप्टर। इसके बाद हमारा चैप्टर नंबर फोर जो है केमिकल थर्मोडायनेमिक्स, जो हमारा फिजिक्स में था वो यहां पर भी है, और ये चैप्टर्स आप लोगों का अच्छे से हो जाएगा अगर आप मेहनत करोगे तो। बस इतने चैप्टर कर लो, बाकी के अगर आपको आते हैं सॉल्यूशन वगैरह तो और अच्छी चीज है। ऑर्गेनिक में आ जाओ भाई, सबसे पहले तो हर बच्चे को टेंथ चैप्टर एचडी तो आता ही होगा, हेलोजन डेरिवेटिव। फिर उसके बाद अगर मैं बात करूं तो आप लोग को इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट थर्टीन चैप्टर अमाइन करना ही करना चाहिए। फिर आप लोग को उसके बाद चैप्टर नंबर फोर्टीन आपको पॉलीमर आई थिंक बायोमोलिक्यूल है और पॉलीमर समथिंग, मुझे इसमें कंफ्यूजन है। तो पॉलीमर और आपको बायोमोलिक्यूल आपको करना ही चाहिए, समझा। अगर ये 15 होगा तो 15 होगा बस, ठीक है। इतने चैप्टर अगर बच्चा आपने कर लिया तो आपके फिक्स हैं, क्योंकि अगर आप सोचोगे लास्ट चैप्टर भैया जो दिया एप्लीकेशन और नैनो केमिस्ट्री समथिंग, तो उसमें से तो तीन मार्क्स के क्वेश्चन बनते हैं, एक्सरसाइज बस कर लेना, वो भी मेहनत की बात है, कर लेना, हो जाएगा, ठीक है। बस इतने चैप्टर आपको करने हैं। तो सोचो 16 में से चार इधर, चार इधर, आठ चैप्टर कर लिया, कोई तुमको फेल नहीं कर सकता है, हमेशा तुम पास होगे, इवन तुम 60-70% ऊपर भी जाओगे अगर आपने प्रैक्टिकल अच्छे से किया होगा तो, ठीक है। ध्यान देना अच्छे से। केमिस्ट्री के बाद हमारे प्यारा सब्जेक्ट बायोलॉजी, बायोलॉजी में हम आठ चैप्टर करके भी 65 प्लस या 60 प्लस आउट ऑफ 70 निकाल सकते हैं। आ जाओ देखते हैं कैसे। तो सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि आप लोग chapter number one reproduction in plant है ना, फिर आप लोग chapter number two reproduction in animal, फिर उसके बाद आप लोग चैप्टर नंबर थ्री जो कि बहुत ये स्टार्टिंग के चार चैप्टर आपको आना ही आना चाहिए, चाहे कुछ भी हो जाए। तो यहां पर आप लोगों को करना है genetics and variation I think करके चैप्टर है, तो ये आपको करना है। इनहेरिटेंस एंड वेरिएशन है, तो पूरा मेन नाम ही लिख देता हूं। तो इनहेरिटेंस एंड वेरिएशन नाम का चैप्टर है आपका ये, और लास्ट है हमारा मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस। तो ये चैप्टर, जब ये चैप्टर आपको आ जाए तब आप लोग को आना है चैप्टर नंबर इलेवन जिसका नाम है इन्हांसमेंट इन फूड प्रोडक्शन, ठीक है। फिर आपको आना है चैप्टर नंबर ट्वेल्व बायोटेक्नोलॉजी, जो बच्चा हमारा प्रोफेशनल कोर्सेस, मतलब जो हमारा आ, होता है ना सीटी वगैरह होती है सबकी, तो हमारी मतलब हम सबकी, ठीक है। तो जो सीटी होती है ना उसमें से एक अगर नहीं कर पाते हो सीटी, तब आप लोग बीएससी इन बायोटेक्नोलॉजी करते हो। Chapter number thirteen, chapter number fourteen और चैप्टर नंबर फिफ्टीन, ये चैप्टर आपको इतने आने चाहिए। अगर इन चैप्टर के आपने ढंग से सिर्फ एक्सरसाइज भी अगर आपने कर लिया, सिर्फ अगर ढंग से आपने एक्सरसाइज भी कर लिया तो ये चैप्टर आपके डन हो जाते हैं, समझा। एक्सरसाइज और आपके डायग्राम्स और इनके पीवाईक्यूज, इतना भी अगर आपने कर लिया तो आपका बायोलॉजी अच्छा खासा हो जाता है। अगर तभी भी किसी बच्चे को मन नहीं भर रहा है, उसको और टॉप करना है, इतने चैप्टर बच्चा अगर आपने कर लिया ना तो आपके सत्तर में से पचास के ऊपर कोई लाने से नहीं रोक सकता। लेकिन आपको इन सभी के एक्सरसाइज के question, diagrams, previous year question papers आपको करना पड़ेगा। और अधिक मार्क चाहिए या फिफ्टी आपको कंफर्म करना है तो आप लोग को chapter number six, chapter number seven, chapter number eight, chapter number nine और चैप्टर नंबर टेन के ओनली ओनली डायग्राम आपको करना है। समझ में आ गया? ये बात आपको ध्यान देनी है। या डिफरेंस बिटवीन डायग्राम और इन सभी के डिफरेंस होता है ना, डिफरेंस बताओ, डिफरेंशिएट करो, तो डिफरेंस बिटवीन वाले क्वेश्चंस इतने आपको कर लेने हैं। फिर देखो आपको कोई हरा ही नहीं सकता। इन सब के सिर्फ डायग्राम तो प्रैक्टिस नहीं कर सकते क्या? मैक्स मैक्स दस डायग्राम रहेंगे और कुछ नहीं। ये टोटल इतना तो कर ही लोगे, इतना भी नहीं करेगा तो फिर बारहवीं में साइंस क्यों लिया, मेरे को ये नहीं समझ में आ रहा है। ठीक है, समझ गया? तो इतना आपको कर लेना है, बायोलॉजी आपका डन हो जाएगा। बिलीव मी, सबसे चिंदियस्ट सब्जेक्ट यही है और इसमें से दुनिया का सबसे पकाऊ चैप्टर इधर है, लेकिन 25 मार्क्स का वेटेज लेके बैठा है ये, और ये अकेला इधर 30 से 25 मार्क्स का वेटेज ये लेके बैठा है। इसकी सिर्फ डायग्राम कर लो कि 10 मार्क्स आएंगे, क्योंकि 10 मार्क्स की डायग्राम आएगी। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। आप बात करेंगे मैथ्स के लिए, मैथमेटिक्स के लिए बात करते हैं। तो अगर हम बात करते हैं मैथ्स वन और maths two, maths one maths two में दो फंडा हम यूज कर सकते हैं। पहला फंडा तो ये है, देखो भाई, पहला फंडा ये है कि आप मैथ्स टू के अंदर आप लोग एक तो प्रोबेबिलिटी और एक आपका बाइनोमियल है ना, यानी कि आप लोग के लास्ट के सातवां और आठवां चैप्टर आपका इधर से, और यहां से आपका complete maths one, complete maths one हो जाए, आप टॉप कर दोगे। आपके 80 मार्क्स का मैथ्स का पेपर होता है, दोनों मिला के एक ही दिन पेपर आता है। 80 मार्क्स में से आप सब बच्चे 60 प्लस 65 प्लस आराम से जाओगे। एक दो क्वेश्चन गलत भी हो गया तो भी, समझ रहे हैं मैं क्या कह रहा हूं? ये पहला तरीका, मैथ्स वन पूरी आने चाहिए, मैथ्स टू के ये मतलब मैंने differentiation, integration, application of integration, indefinite integration, definite integration सब कुछ हटा दिया, सिर्फ प्रोबेबिलिटी और बाइनोमियल कर लो और कंप्लीट मैथ्स वन कर लो, ये सबसे बेस्ट है। लेकिन अगर ऐसा नहीं कर सकते तो क्या करोगे? तो आ जाओ दिखा देता हूं जरा, यहां पे ध्यान देना। तब आपको चैप्टर नंबर वन यहां से, या जिसका नाम है लॉजिक, समझा? चैप्टर नंबर टू मैट्राइसेस, ये सबसे आसान आसान चैप्टर्स हैं। और चैप्टर नंबर आपका फिर इसके बाद आता है फोर, जिसमें है स्ट्रेट लाइन, और आपको ये आनी चाहिए। फिर इसके बाद चैप्टर नंबर फिफ्थ आपके वेक्टर जो है, वेक्टर में से सिर्फ आपको थियरम्स करने हैं, थियरम्स, समझा अच्छे से। फिर उसके बाद chapter number seven L P P आप कर लो, क्लियर है इतना। यहां पर चैप्टर नंबर जब यहां पे आओगे तो चैप्टर नंबर सेवन और चैप्टर नंबर एट आपको करना ही है, लेकिन आप लोग chapter number two A O D application of derivative, समझा अच्छे से। दूसरा चैप्टर नंबर आपका थ्री फोर फाइव फाइव है, है ना, I think application of integration, ये चैप्टर एक ही एक्सरसाइज है इसमें, ये इतने चैप्टर आप कर लो, हर बच्चा पास हो जाएगा मैथ्स में। ठीक है, तो मैथ्स वन और maths two pass in the sense आप लोग हंड्रेड में से फिफ्टी से सिक्सटी मार्क्स निकालोगे मैथ्स के अंदर, अगर सिर्फ इतना भी कर लेते हो तो।
थियरम्स आप लोग को चैप्टर नंबर थ्री की भी करनी पड़ेगी, ट्रिगो की भी थियरम्स ओनली, ठीक है, यहाँ पे थियरम्स आते हैं। वैसे भी हमने जो बुक आपके घर में भेजी है, हमारी जिंदगी बैच और अचीवर्स बैच की जो बुक भेजी है, उसमें हमने थियरम्स का पूरा अच्छे से लिख के सॉल्व करके थियरम दिया है नाम के साथ, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर का सॉल्यूशन के साथ। तो अगर आप उसको देखोगे तो और आपका फायदा होगा, ठीक है, इस चीज को आपको ध्यान देना है। क्लियर है? तो ये सारे इंपॉर्टेंट चैप्टर हैं, इनको मत छोड़ना यार, इनको छोड़ दोगे तो बारहवीं तुम्हारे से हाथ छोड़ देगी, फिर फिर तुम फेल हो जाओगे, ये बात ध्यान देना, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि ये सारे चैप्टर कैसे होंगे, कैसे ऐसा कुछ खास हो जाए कुछ जो कोई रिवीजन करवा दे, है ना, पूरा यूट्यूब के अंदर ही मस्त थोड़ा सा पैसे भी ना भरने पड़े और अच्छा खासा रिवीजन भी हमारा हो जाए, ऐसा क्या होगा? चलो तो एक बात बताता हूं, हम लोग अभी अपने newindianera is here then why to fear. तो New Indian Era आप लोग के लिए लेके आने वाला है 16 डेज 16 चैप्टर का कंप्लीट रिवीजन फॉर PCMB। समझा कि नहीं समझा अच्छे से? किसके लिए लेके आने वाले हैं हम लोग? PCMB के लिए, PCBM, PCMB जो भी है, समझा? कंप्लीट 16 डेज में 16 चैप्टर, मतलब हम पहले शुरू करेंगे फिजिक्स और मैथ्स, फिर शुरू करेंगे केमिस्ट्री और बायोलॉजी। समझ में आया? मतलब कि 16 दिन में ये खत्म, 16 दिन में ये खत्म। कितने कितने चैप्टर? 16 चैप्टर इधर और 16 चैप्टर इधर, पूरा। मतलब हमारे पास अभी 40 दिन है और हम 32 डेज में खत्म कर देंगे। 2 से 4 दिन बाद शुरुआत होगी। तो क्या आप सब एक्साइटेड हो इस चीज के लिए? अपने सभी फ्रेंड्स को बता दो something big is coming soon. समझ में आया? ध्यान देना ऑन यूट्यूब, है ना, ध्यान रखना। तो 16 डेज में 16 chapter complete subject physics chemistry maths bio पूरा रिवाइज करके देंगे। लाइव लेक्चर होगा, तीन तीन घंटे के लेक्चर होंगे और मस्त आराम से आप देखोगे और खत्म हो जाएंगे आपके सिलेबस पूरा। शॉर्ट लाइव लेक्चर्स, रिवीजन्स बढ़िया अच्छे से हो जाएंगी और उसमें नोट्स आपको बढ़िया मिल जाएंगी यूट्यूब के अंदर, और आपको क्या ही चाहिए यार, है ना। चलो तो बस भाई यही बताना था। आप बस अच्छे से पढ़ो, आगे बढ़ो, माँ बाप के सपने को साकार करो, जीवन में बहुत आगे जाओ, जो आपका इंटरेस्ट है वो करो। बट अभी फिलहाल 21 फेब से पेपर है और आप सबको मेहनत करने की बहुत ज्यादा जरूरत है, ठीक है। सो मिलेंगे ऐसे किसी और वीडियो में। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो अपने सभी दोस्तों में शेयर कर दो, बिकॉज शेयरिंग इज केयरिंग। एक दूसरे के सपोर्ट के साथ ही हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। Thank you so much, be positive, हिम्मत रखो, मेहनत रखो और अच्छे से आगे बढ़ो, ठीक है। सबकी एक दूसरे की मदद करो और जीवन में आगे बढ़ो, बहुत आगे जाओगे। Thank you so much, thanks a lot, bye bye.